नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं the Bihar top. Bihar का पश्चिम चंपारण जो वन इलाका है, जहां पे valmiki tiger reserve है, यहां पे बाघ खुलेआम घूमते हैं। पिछले साल एक बाघ के हमले से सात से आठ लोगों की मृत्यु हो गई थी। ऐसा ही एक मामला सामने आया है। आइए बताते हैं आपको पूरा खबर। बिहार के Bettiah में जंगल से निकलकर बाघ रिहायशी इलाके में पहुंच गया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार गोवर्धना वन क्षेत्र में बाघ के हमले में एक महिला की मौत हो गई। देर रात एक बजे ग्रामीणों को महिला का शव मिला था। बाघ द्वारा महिला के शव के निचले हिस्से को खा लिया गया था। मृतका की शिनाख्त बखरी निवासी चिल्होरिया देवी के रूप में की गई है। यह मवेशी को चराने के लिए गई थी। इस दौरान जंगल से शेर बाहर निकला और महिला पर हमला कर दिया। महिला को अपने साथ जंगल में लेकर चला गया। इस घटना की सूचना वन विभाग के अधिकारियों को दी गई। इसके बाद जंगल के पास वन विभाग के कर्मियों की तैनाती हुई है। बाघ कहां है, इस बात का पता लगाने की कोशिश की जा रही है। वन विभाग की टीम की बाघ के मूवमेंट पर नजर है। बताया जाता है कि रविवार की दोपहर ही महिला मवेशी को चराने के लिए गई थी। इसके बाद वह लापता हो गई थी। परिजनों ने महिला की तलाश शुरू की थी। रात करीब एक बजे महिला का शव बरामद किया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बाघ ने ही महिला के ऊपर हमला किया था। एसएसबी कैंप पिराड़ी से 100 मीटर की दूरी पर महिला का शव बरामद हुआ। महिला के शव मिलने के बाद परिजन उसे गौनाहा अस्पताल लेकर पहुंचे थे, लेकिन चिकित्सकों ने महिला को मृत घोषित कर दिया था। महिला के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। बाघ के पंजे के निशान के बारे में जानकारी इकट्ठा की जा रही। महिला की मौत के बाद इलाके में दहशत का माहौल है। इस घटना की वजह से ग्रामीणों में डर सा बैठा हुआ है। बताते चलें आपको कि पहले भी इस इलाके में बाघ ने हमला किया था। करीब सात महीने पहले एक बाघ जंगल से निकलकर Bettiah के गांव में आ पहुंचा था। गौनाहा प्रखंड स्थित नौका गांव में बाघ ने महिला पर हमला किया था। इसके बाद वह उसके घर में घुस गया था। वन विभाग की टीम ने चारों ओर से घर को घेर कर बाघ को काफी परेशानी और मेहनत के बाद पकड़ा था। बाघ रिहायशी इलाके में कैसे पहुंचा, इसकी जानकारी किसी को भी नहीं हुई थी, लेकिन घटना से अफरा तफरी का माहौल हो गया था। अधिकारी और वन कार्यालय से अधिकारी तुरंत घटना स्थल पर पहुंचे और अपने कार्य में जुट गए। स्थानीय लोगों को हटाकर घर के चारों ओर से रेस्क्यू के लिए घेर लिया गया था। बाघ घर में घुसकर एक कमरे में छिप गया था। घर के लोग इसके बाद बुरी तरीके से डरे हुए थे और वन विभाग की टीम को घटना की सूचना दी थी। Bettiah के लौकरिया थाना क्षेत्र के सुनवावारी त्रिवेणी नहर को पार करने के दौरान एक मगरमच्छ ने दो महीने पहले बच्चे पर जानलेवा हमला किया था। इसके बाद मां अपने बच्चों को बचाने के लिए मगरमच्छ से लड़ पड़ी थी। मां ने डंडे से मगरमच्छ पर प्रहार किया था, जिसके बाद मगरमच्छ बच्चे को छोड़कर चला गया था। यह घटना चर्चा का विषय बन गई थी। सभी मां के साहस की तारीफ कर रहे थे। वहीं करीब एक महीने पहले सिसवा मंगलपुर गांव में मगरमच्छ ने एक शख्स पर हमला किया था। इस हमले के बाद व्यक्ति का पैर बुरी तरह से जख्मी हो गया था। युवक के चिल्लाने की आवाज सुनकर मौके पर स्थानीय लोगों की भीड़ जमा हो गई थी। इसके बाद लोगों ने मगरमच्छ पर लाठी और डंडे से हमला किया था। तमाम ऐसे ही अपडेट्स के लिए Thebihartop को फॉलो करें। अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।